तुल तो अफूंद वेल्कम बैक नूवीडियो आज में बना रही हूं गैज मेबे के लड़ू रणाने के लिए आप बेश सकते हैं कि मैंने समाद लगाए है मैंने लिए हैं एक तोरी मखाने और तिल इसको बोलते हैं सफेद तिल मैंने लिए हैं प्राइपूट में आप ले सकते हैं मैंने काजू लिये हैं और बादान लिये हैं एक प्लेट और गॉन खोया आदा गिलो एक गिलो आंटा और मैंने लिया है बोरा अगर आपके पास बूरा ना हो तो आप आप आसानी से पिज़ाती है और हरी लाइची अगर आपने मेरे चैनल को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब के जीया कमेंट एगा कार्ण जदर वीडियो शियर कीज़ेगा तो गैस बनाएंगे फिलके लड़ू तो गैस बैलकम बैक में वीडियो तो मैं आप देख सकते हैं कि सामान तयार रखा हुआ है और बनाने जाओंगी मैं लड़ू लड़ू बनाने के लिए गाइस सबसे पहले मैं जलाओंगी क्यास को आन क करेंगे एक काटोरा देशी घी का आप देखना की पूरी वीडियो में घी का इसे करेंगे तो सबसे पहले मैं गी डालोंगी सुवाइस मैंने एक बड़ा चम्मस लिया है घी और इसको डालेंगे और इसको गरम हो रहा है सुवाइस एक कड़ोरास भी लेना है और घी में डाल देंगे मकामे और इसको चलाएंगे अब गाइस आप दे सकते हैं कि यह मखाने जो है इस तरीके से घी में इसको फ्राइब कर लेंगे और इसको इस तरीके से देखेंगे कि अभी सॉपनेस है जब यह टाइट हो जाएंगे तभी लगेगा कि हाँ यह बुन है गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे एकिस को लो फ्लाइम पर तरेंगे और इसमेक निकाल लेंगे जाक मिखने कि मकाने उप दे सकते थी अपर मिखने bonsके tenज तो जटका लिए ते तो अब तराइब करेंगे अब तलेंगे गॉन के लिए चमचा फिर डा लेंगे देशीगी और इसको गरम करेंगे गॉन दलने के लिए तरीके से फ्राइब करेंगे और यह पूल के बहुत यादा सॉप्ट हो जाएगा तो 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 स्साइब बढ़े को अच्छा मालों नेन वाके डाल रहा है तो इसी तरीके से आटे को भून ना है जैसे पंजीरी के लिए आटा प्राइ करते हैं तरीके से आटे को अच्छा मून ओर जारते रहेंगे चलाने कर देगां तक स्वान तो से तरीके से करते रहेंगे कहां कर सकते हो Arbeit टुछ वाल के टे तो आटे में लग गये हैं, अगिए पर नख्टे को बड़ें इस तरीके से फ्राइ करना है, अब देख सकते हैं कि किस तरीके से अन्हों चला ङही हूं धीरे दीरे तक या इस बहुत आप की घैस भी खराब अच्छे से बुन चुका है गैस को लोफ लेंपर कर देंगे और इसको एक तूसरे बटन में निकाल लेंगे आप देख सकते हैं इस तरीके से आप पंजीरी भी बना सकते हैं ठंटा होने के बाद इसमें चीनी पीसी हुई या पूरा जो भी आपके पस अबलेबल हो मिला के आ अब दे सकते हैं कि गुलावी गुलावी हो गया है नीचे से भी है जाड़ा इसको पूणेंगे तो ये जल जाएगा इसको ओफ कर देंगे और इसको भी अलग बटन में निकाल देंगे कर नेट धिश्कार कर लिए क्टमेर्ड अरिफ एक विम्हेर कॲां में अन्युमात कर को sparked हैं अब इसी कर पर मुझे अब इसको रख देंगे पिल आटी को घाल आटे के लिए पंखे ключ Vä जैके निल एक अत्या आटी अन्युमात है मैं km तिल को फ्रայ करेंगे इसी तरीके से तिल में तर्माइज ऐसे तिल को फ्राई करना है तो इस, चटकने की आवास तिल आप है त्याओं गहरी तिल को जादा नहीं ज़रेंगे तो यह जड़ जाएगा तिल चटक चुके हैं निकाल लेंगे तिल के लिए तिल हैं जो बैने फ्राइ कर लिए हैं इसको भी ठंडा कर लेंगे और पंकी के नीचे रख देंगे कडस गूया काहले नीचे टंडा करना चैशान के लिए टमा साउए हां है अर्ट की ऐला भी-चे लिए दपटक काज देंगे क्वे को भी ठंडा कर लेंगे स्टेक्स थन्दा हो रहा है तब तक की तिल और ट्राइ फूड चो मैंने लिये हैं काजू और बादाम और यह मखाने और यह गॉन को मैंने फ्राई कर लेंगे अब इसको मिक्सी निखैने के बाद जो प्लेट में निकाल लेंगे आटा थंडा हो चुका है आप देख सकते हैं कि आटा थंडा हो गया है और इसको हल्का सा गरम है तो इसी में जो मैंने क्राइं कर लिया है वह भी मिला लेंगे और यह खोया है खोया इसमें इस तरीके से मिला देंगे यह सब्सक्राइब थे को इस तरीके से ढ़ल देंगे और इसमें ही एक क्यों पूरा पिसा हुआ तो इसमें यह एड़ कर देंगे तो जो मिक्सी में ग्रैंड कर लिया है मेवा और तिल उसको भी इसमें इस तरीके से मिला देंगे इसमें मैंने ग्रैंड कर लिया तिल को मिला देंगे इसी के ऊपर है और यह मेवा को भी इस तरीके से इस लिया है भी मिला देंगे तिल है वह भी मिक्सी में लके से तो इलाइची को इस तरीके से फोल्ड लेंगे अब दे सकते हैं कि पॉर्टर बनके त्यार हो गया है और इसके चिल्के अलग निकाल देंगे जो चिल्के जो है है इसको आप चाय में इस्ते इमाल कर सकते हैं जब चाय बनाये तो बहुत जादा सवाधिक लगती है जाए जिसमान कर सकते हैं इसको कर देखंगे हाइए या था जिर्श undermine ये कदेदा खिल गाइए तो дेख सकते हैं ये तो आप我 दो में इस तरी है दो में मैस कर लेंगे पड़िया दोनों हाथों कि साहेता जान कर लेंगे लट्टू आपके बहुत ज़्यादा सवाधिष्ट बने हो इस तरीके से जी कॉंटिटिटी और पड़ेंगे तो इसमें तीन चंचे और डालेंगे इस तरीके से अब इसको मैस करेंगे घी डालकर अब इसको मिक्स करेंगे तो जब घी डालने के वाद आप गाईज देख सकते हैं कि लट्टू इस तरीके से बन जाएंगे वैसे नहीं बन पा रहेते हैं अभी तो गाईज आप देख सकते हैं कि इसमें एक चंचा और पड़े जब यह सॉप्ट हो जाता है अभी आप लड़ू आसानी से बना सकते हैं जब ही इसमें इस तरीके से कुछ जाता साफ मिक्स हो जाता तो गईस मैंने इसमें पांच अमचा भरवर की डाला है आप गईस आप देक सहते हैं कि अब अब बनाएंगे इसकी लड़ू बनाने के लिए कोई भी शीफ आतप लिए हैं तो टोणों आफ इस तरीके से टैरेंgedगे हैं गोल गोल बन गया है। सेस्टे आप बना सकते हैं। इन सब को लड़ु बनाने के बात मिलते हैं। आप सितकते हैं कि लड़ु बन से गार है । देना सकते हैं कि लडिधु है के हमके आट जाहं। तो आप देख सकते हैं कि लड़ू बहुत यासानी से बन रहे हैं इसमें सम्तिंग मैंने 1 कटोरा देशी की एट कर दिया है जो आटा बहुत सुखा होता है इसलिए एक कटोरा सम्तिंग मैंने गरम करके तो इस तरीके से मिख्स करते जाएंगे में रातों मे ले लेंगे और आसानी से लट्टू बन जाते हैं तो इस little इस This लाएंगे फिली के साफड़ें निया कि आसे अइच? आओप आदश्लिख सकते हैं मैं यह लट्टू बनके तैयार हो गए और कितने बढ़ा हैं ए मैमेर की लट्टू देखी आप आठेस त्यसे भात सक्षाया है बॉस्ति लट्टू तो इसमें सम्टिंग फिलो देशी की लगा है इसमें आप ऐसे लड़ू बनाते हैं बनाने में प्राब्लम होती है तो गी गरम करके डालें तो बहुत जादा बजल्दी बन जाते हैं और सॉफनेस बनते हैं जब तक इस तरीके से आप जबाएंगे दवाने के बाद चाब है तो मेवा जो इस मैंने ग्राइंड कर लिया आप जहें तो मोटी भी रख सकते हैं तो मैंने मिक्सर में कर ली तो इस तरीके से लड़ू बन जाते हैं और बहुत आसानी से बहुत अच्छी लगते हैं तो इस यह मेरी ड़्डू की रेसिपी आपको कैसी लगी माबा की सब्सक्राइब करें तो इसको आप जाकरेंगे पैक करके लख सकते हैं तो इस तरह के से अपने मेरी ड़्डू की रचिपी कैसी लगी तो अच्य लगी है तो कमेंट करिएगा और मेरे नय चैनल की वीडियो डालती हूँ जिसनों कम्यूटी आफशन में मेरा एक नया चैनल है तो उसमें भी जाके आप मेरे चैनल को स्सक्रीब कीजियो और दो Bubble a यदिगी जब सबलग में जरू किशिएगा और मेरे चैनल को सरब कीजियोगा और क्रासे दो फोलो के हैं नेक्स वीडियो में या जैसे किछना करणет हुट कर दो करो... झाल झाल प्रस्ट करें